बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel. और आज हम mth104 start करने जा रहे हैं सेट्स एंड logic. ठीक है, मैंने थोड़ा सा क्विट किया है lecture mth202 का, क्योंकि वहाँ के टेन लेक्चर्स हो गए और मुझे रिक्वेस्ट आ रही है स्टूडेंट्स की कि mth104 पे स्टार्ट करें, तो इसलिए मैं चाह रही हूँ कि दोनों को साथ लेके चलूँ। उसके टेन लेक्चर हो गए हैं तो अब इसके टेन हो जाएंगे तो then मैं वो स्टार्ट करूँगी। कोशिश करूँगी कि दोनों को एक साथ लेके चलूँ, एक लेक्चर इसका पोस्ट करूँ और एक एक लेक्चर उसका एक ही दिन में, कि आप लोगों का कोर्स डिस्टर्ब ना हो। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं सेट्स एंड logic. सेट्स तो बचपन से ही पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, वो तो आप लोगों को रट गए होंगे अब तक। logic की बात आएगी इसमें ज़्यादातर, और सेट्स के साथ हमने लॉजिक्स बनाने होंगे। अब हम इंट्रोडक्शन पहले करते हैं, तो सबसे पहले एक्सियम पढ़ेंगे कि एक्सियम होता क्या है। ये फॉर्मल सी डेफिनेशंस हैं, एक्सियम क्या है, प्रूफ क्या है, सेट थ्योरी क्या है, तो इसको थोड़ा सा रीड कर लेते हैं, थोड़ा सा समझ लेते हैं, then हम सेट के टॉपिक पे जाएंगे। ठीक है, एक्सियम हमारे पास क्या होता है, एक स्टेटमेंट है जिसको हमें उसके लिए जिसके लिए प्रूफ की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, तो उसको हम एक्सियम कहेंगे। जैसे कि अब कोई भी स्टेटमेंट है जो कि ऑब्वियसली ट्रू होगी, जिसमें हमें कोई शक व शुबा नहीं होगा। जैसे कि अब हम कह दें कि एक सर्कल है, उसमें से लाइन गुजरेगी तो वो क्या करेगी, सर्कल को इंटरसेक्ट ही करेगी ना। इसके लिए कोई प्रूफ की ना ज़रूरत है, ना कोई इसके ऊपर रॉकेट साइंस की ज़रूरत है। हमें पता है कि ये कट हो जाएगा तो इंटरसेक्ट हो जाएगा दो पार्ट में। अब इसके अलावा दूसरी यहाँ पर भी एग्जाम्पल है कि five plus two is equal to two plus five, वही चीज़ है ना। अगर ऐसे देखिए फाइव प्लस टू करें तो थ्री आता है, और अगर थ्री टू प्लस फाइव करें, आगे पीछे उनको कर लें तो तब भी थ्री आएगा। तो इस स्टेटमेंट के लिए भी किसी प्रूफ की ज़रूरत नहीं है। सही है, तो जो स्टेटमेंट जिसमें प्रूफ की logic की ज़रूरत ना हो, without logical reasoning, based on observation. ठीक है, ऑब्जर्व करते हैं हम कि ये चीज़ ऐसी है तो ऑब्वियसली ऑब्जर्वेशन से हमें समझ पड़ी है, इसके लिए प्रूफ की ज़रूरत नहीं है, तो वो क्या होगा, एक्सियम कहलाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर यही सारी चीज़ें लिखी हैं, आप रीड आउट कर लें। मैं रीड करूँगी तो ज़रा वीडियो लेंथी होती है, इसलिए मैंने मेंशन इसलिए किया है कि बाद स्टूडेंट स्क्रीनशॉट्स ले लेते हैं तो उनके पास मेरे वीडियो के अलावा भी पता हो, लिखा हो कि हाँ ये चीज़ कहाँ से आई है, कैसे एक्सियम क्या है। ठीक है, इसलिए मैं जो है ये डेफिनेशन ज़रूर लिखती हूँ। वैसे तो पेपर में नहीं आती, लेकिन आपको बाद में अगर हैंड्स आउट हो तो उसके लिए आप लोग स्क्रीनशॉट जो लेते हैं। अच्छा, नेक्स्ट हमारे पास आता है प्रूफ। अब नाम से ही समझ आ रहा है, इसके लिए हमें एविडेंस की ज़रूरत होगी, logic की ज़रूरत होगी। ठीक है ना, तो प्रूफ क्या है, proof is a logical argument based on logical evidence. हमें एविडेंस की ज़रूरत होगी इसमें। तो जो चीज़ जिसके लिए एविडेंस की ज़रूरत होती है उसको प्रूफ कहते हैं। अब हमने बड़े बड़े प्रूफ पढ़े हुए हैं, हर चीज़ के प्रूफ, मतलब जैसे मैथमेटिकल कैलकुलेशन होती है, अलजेब्रा होता है, हम कहते हैं एक्स की value x is equal to this, y is equal to this, तो फिर हमें वो चीज़ प्रूफ करनी होती है कि ये कैसे एक्स टेन के इक्वल है, फॉर एग्जांपल टेन के इक्वल है तो कैसे टेन के इक्वल है। फिर हम सारी कैलकुलेशन करते हैं कि ये उधर चला गई वैल्यू, ये इधर आ गई, तो दोनों साइडें इक्वल होगी, तो it's mean कि एक्स टेन के इक्वल है। तो वो सारे जो प्रूफ होते हैं, फिर वो उसको वो सारे जो मेथड होता है उसको प्रूफ कहते हैं कि ये चीज़ प्रूव हो गई है।
ठीक है, ज़्यादातर थ्योरम्स होते हैं उनको हम प्रूव करते हैं कि ये चीज़ ट्रायंगल है, तीन कोने हैं इसके, और इस तरह करके जो है ज़्यादातर आते हैं थ्योरम, नाइन टेन में हमने पढ़े हैं। यहाँ पर अब इतना इसकी डिटेल नहीं है, सिर्फ डेफिनेशन ही तक याद रखें आप लोग के प्रूफ क्या है, क्योंकि आगे हम प्रूफ करेंगे तो जो है हमारे पास क्या कहते हैं कम्यूटेटिव लॉ, जो डिफरेंट लॉ है हमारे पास, उनको प्रूफ करेंगे तो उसके लिए आपको पता होना चाहिए कि प्रूफ क्या होता है। नेक्स्ट आता है हमारे पास सेट थ्योरी। सेट तो पता है, थ्योरी क्या कि जिसमें सारी चीज़ें सेट किया है, स्टडी हो जिसमें कलेक्शन ऑफ ऑब्जेक्ट डेफिनेशन है सेट की, ठीक है। हमें पता हो क्या क्या टूल्स होते हैं, मैथमेटिकल टूल कंस्ट्रक्शन हो, की होती है। हमें ये पता होना चाहिए कि कैसे एक्सप्लोर करेंगे नए टूल्स, नए थ्योरीज एक्सप्लोर होंगी, सही है। तो सेट थ्योरी में वो सब कुछ आ जाता है। अब बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ सेट हम देखेंगे। बेसिक कॉन्सेप्ट तो आपको पता है, बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, डेफिनेशन होगी, उसमें एलिमेंट्स होंगे, सेट बिल्डर होगी फॉर्म, टेबुलर फॉर्म होगी सेट की, बिल्डर जो है डिस्क्रिप्टिव फॉर्म होगी, ये सारी जो है कॉन्सेप्ट्स हैं, बेसिक कॉन्सेप्ट, ठीक है, मेन चीज़ें जो होती हैं। तो डेफिनेशन क्या है, set is well defined list, collection और class of object. Definition formal definition है, कैन बी एनीथिंग, नंबर हो सकते हैं, पीपल हो सकते हैं, लेटर, रिवर एक्सेट्रा, कुछ भी सेट में हो सकते हैं, जो चीज़ आपको दें सेट बना लें, लेकिन एक ही कैटेगरी होनी चाहिए, ठीक है। जैसे इवन नंबर का सेट है, ऑड नंबर का सेट है, प्राइम नंबर का सेट है, ये मैथ्स में आते हैं, जैसे एप्पल का सेट है, बनाना का सेट है, ये फ्रूट्स में आते हैं, कैटेगरी होनी चाहिए हर उसकी। एग्जाम्पल में भी यहाँ पे लिखा हुआ है A one two three four five six, इस तरह बी का ये है, ये इवन नंबर का सेट है, ये नेचुरल नंबर का सेट है, खुद देख लें समझ आ जाती है, one two three up to so one. तो वन से स्टार्ट हुए तो नेचुरल नंबर, जीरो से स्टार्ट होता तो होल नंबर होता। ये सारे हम जो है, जिन्होंने मेरी mth100 की क्लास ली हुई है, लेक्चर्स लिए हुए, उनको ये सारे रटे होंगे, क्योंकि मैंने एक एक चीज़ डीप में से सिखाई हुई है, समझाई हुई है, बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने सबके क्लियर किए हुए हैं। तो यहाँ पे इसलिए जो है मैं इतना इसमें टाइम नहीं लगा रही, क्योंकि ये सारी चीज़ें रिपीट हुई हैं। उसके अलावा भी मैं आप लोगों को पूरा समझाऊंगी, जो पहली दफ़ा ये क्लास लेंगे उनके लिए भी काफ़ी होगा ये समझना, ठीक है। इसी तरह ये ए ई आई ओ यू ए भी आता है वोवल्स में, ठीक है। तो ये वोवल्स का सेट है, इसमें बी लिख दें क्योंकि बी जो है नॉट इंक्लूड, बी ए तो इंक्लूड है। अच्छा, यहाँ पे हम इसको क्या कहते हैं, वन बिलोंग, इस ई के जो इस तरह का ई होता है ना, ये सी और इस तरह का ई, इसको कहते हैं बिलोंग, ठीक है। ये मैंने पीछे भी पिछले mth102 में भी पढ़ा है कि इसको जो है हम सबसेट कहते हैं और इसको बिलोंग कहते हैं। तो जो सबसेट होता है, अगर ए सबसेट है बी का, तो उसका मतलब है कि ए बिलोंग कर रहा है बी को, ठीक है। तो ये बिलोंग होता है। तो अब इसमें ए के सेट में, ये ए के सेट में वन है ना, तो हमने कहा ए बिलोंग करता है वन, वन बिलोंग करता है ए के सेट को। यहाँ पे देखें तो यहाँ फोर है तो फोर बिलोंग करता है बी के सेट को। यहाँ पे बी है तो इसमें बी नहीं है ना, तो हम लिखेंगे B does not belong to C, कि बी में सी नहीं है। तो हम इस तरह लिखते हैं, जब बिलोंग होता है तो सिंबल लगाते हैं और डज नॉट के लिए काट देते हैं उसको। ये सारे हैं ए बी सी जो नाम हमने दिए होते हैं, इसको हम सेट कहते हैं कि ये सेट है, और ये जो इसके अंदर मेंबर्स होते हैं इन सबको हम क्या कहते हैं, एलिमेंट्स कहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये हमारे पास नंबर्स की फॉर्म है ना, तो इसको कहेंगे कि ये सेट टेबुलर फॉर्म में है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में होगा, इस तरह डिस्क्रिप्शन लिखा होगा कि ऐसे फॉर एग्जांपल बता देती हूँ, डी सेट का नाम लिख लें, सेट ऑफ प्राइम नंबर, नंबर, ठीक है। तो ये इस फॉर्म में हुआ ना तो उसको हम कहेंगे ये डिस्क्रिप्टिव फॉर्म है। और ये नीचे देखें हमारे पास तो इसको कहते हैं सेट बिल्डर फॉर्म, जिसमें हमें इसी तरह बताया होता है। फॉर एग्जांपल एक्स ए है सेट का नाम और हमने ए को एक्स वो किया हुआ है, तसव्वुर किया है, जैसे आर्बिट्री एलिमेंट हमने पढ़ा mth 202 में, उस तरह हम उसकी जगह कह देते हैं let x is equal to A, इस तरह की बात जो होती है ना कि हम इसको एक्स कह देते हैं, बाद में हम रिप्लेस कर देंगे ए से। तो इधर यहाँ पर एक्स सच दैट, इस लाइन का मतलब है सच दैट एक्स में क्या है, इज वोवल। अब हमें ये इन्होंने टेबुलर फॉर्म बताई है कि एक्स जो सेट है उसमें वोवल्स, एक्स क्या है, वोवल्स हैं, तो हमने क्या बना दिया टेबुलर फॉर्म में अगर इसको करें तो हमने ए ई आई ओ यू लगा दिया, क्योंकि वोवल्स में तो पता है ना यही वोवल्स हैं, डॉट डॉट नहीं लगाएंगे क्योंकि वो अनलिमिटेड हो, हो तो डॉट डॉट लगते हैं, ठीक है। तो हमने बिल्डर फॉर्म से टेबुलर फॉर्म में कर दिया। इस तरह भी कर सकते हैं, एक्स और दो डॉट लगा के एक्स कर सकते हैं, इसको भी सच दैट कहते हैं और लाइन को भी कहते हैं, ठीक है। दूसरा क्या है, x such that x belongs का साइड है ना, बिलोंग्स टू पी। पी किसे कहते हैं हम यहाँ पे, बिलोंग्स टू पी किसी सेट का नाम है जिसमें क्या है, three is less than x is less than twelve, मतलब कि एक्स हमारे पास बताया गया है, उसकी रेंज बताई गई है कि थ्री से स्टार्ट हो, थ्री छोटा है, थ्री से बड़े नंबर एक्स में है और ट्वेल्व से छोटे नंबर हैं, ट्वेल्व बड़ा आ गया, सही है, ट्वेल्व की तरफ मुंह खुला है ना, ये जिस तरफ ये ऐसे होता है ना वो बड़ा होता है, यहाँ पे एक्स बड़ा है मतलब थ्री नहीं इंक्लूड, अगर तो लाइन भी होती तो थ्री इंक्लूड होता, इस तरफ मुँह होता और थ्री इंक्लूड होता, लेकिन ये उस तरफ एक्स की तरफ मुँह है तो इसका मतलब है कि एक्स हमारे पास थ्री से बड़ा है, तो हमने फोर से स्टार्ट किया और कहाँ तक है, एक्स ट्वेल्व बड़ा आ रहा है मतलब ट्वेल्व इंक्लूड नहीं होगा, तो हमने इलेवन तक सेट बना दिया, ठीक है। अगर इसके नीचे लाइन होती तो हम ट्वेल्व भी करते, इसका मतलब है ग्रेटर एंड इक्वल, ठीक है, इक्वल फिर इंक्लूड होगा, और लाइन ना हो तो उसका मतलब है कि इक्वल इंक्लूड नहीं है वो नंबर। ये सेट बिल्डर फॉर्म है और इसको हम टेबुलर फॉर्म कहते हैं, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन आए तो इसको फिर हमने इस तरह यूजुअली mcqs में आ सकते हैं या शॉर्ट क्वेश्चन में आ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं ये नहीं कह सकती कि ये अनएक्सपेक्टेड है या अनइम्पॉर्टेंट है, वीडियो में कुछ भी आ सकता है, हर हर साल पेपर बनते हैं, कोर्स वही और पेपर बनते हैं, तो वो कभी अनएक्सपेक्टेड चीज़ें भी दे देते हैं, ठीक है। तो आपने कोई चीज़ नहीं छोड़नी। एम्प्टी सेट आप लोगों को पता है, नाम से ही पता है कि सेट जिसके अंदर कुछ ना हो, तो वो सेट खाली होगा ना, ऐसे है और सेट खाली है, तो अगर कहीं पर आपके पास ये बना हो तो इसका मतलब भी एम्प्टी ही है, इसको फाई कहते हैं और इसको एम्प्टी सेट कहते हैं। कहीं पर ये है तो इसका मतलब कि ये एम्प्टी है, इससे भी डिनोट होता है और ऐसे भी डिनोट होता है, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास आता है यूनिवर्सल सेट। यूनिवर्सल सेट नाम से ही पता चलता है यूनिवर्स, जिसमें सारे सेट इंक्लूड हो। All sets are assumed to contain in some large fix set called universal set. Large fix set मतलब जिसमें सारे नंबर्स, जैसे कि अगर हमारे पास वन टू थ्री फोर है, ठीक है, डॉट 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 ये है और टेन तक है, तो अब ये जो है यूनिवर्सल सेट में होगा ना, जिसमें वन से लेके डॉट डॉट लगा दें, जिसमें सारे सेट्स आ जाते हैं, इसमें प्राइम भी आ जाएगा क्योंकि वन से स्टार्ट है, यू वो वाला इंटरसेक्शन का, सॉरी इवन भी आ जाएगा और भी आ जाएगा, सारे सेट्स आ जाएंगे। यूनिवर्सल सेट में सारे सेट्स होते हैं, ठीक है। तो इसलिए हमने इसको कह दिया कि यूनिवर्सल सेट है। एग्जाम्पल देखिए, in human population study the universe set, universal set consist of all people. Human की पॉपुलेशन है ना, तो ह्यूमन में सारे पीपल आएंगे, पूरी दुनिया के पीपल आएंगे ना, तो all people of the world, तो मतलब पूरी दुनिया के जो लोग हैं उसी में ही ये सेट इंक्लूड होगा ह्यूमन पॉपुलेशन का। हर कंट्री की अलग अलग पॉपुलेशन है, तो ये पूरा किस में आएगा, लोगों में आ जाएगा। Plant geometry, plane geometry, the universe set consist of all point in plane. अब एक प्लेन की ज्योमेट्री है तो उसमें क्या होगा, हर पूरा प्लेन कैसे बना, पूरा प्लेन ही होगा ना इंक्लूड। तो इस तरह इसका मतलब होता है यूनिवर्सल, मतलब होल वो चीज़ आए और उसका एक पार्ट हमसे पूछा हो, ठीक है। सबसेट किसे कहते हैं? Every element of a set A is also an element of a set B, then A is subset of B. Subset मतलब कि ये जो है ये वाला सेट इसमें इंक्लूड है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे एग्जांपल देखें, पहले तो ये देख लें कि ये इससे डिनोट होता है, अभी पीछे मैंने बता दिया। अब सबसेट मतलब कि ए के सारे मेंबर्स बी में हों, वन टू है ना, तो देखें वन टू इसमें है, तो ए क्या है, बी का सबसेट है। अब बी ए का सबसेट नहीं है क्योंकि बी के तीन मेंबर हैं और ए में नहीं है बी के सारे, तो इसलिए हम ये कहेंगे कि B is not subset of A, ठीक है। लेकिन ए तो सबसेट है ना बी का, तो इसलिए हमने कह दिया कि ये ए सबसेट है बी का, सही है। नेक्स्ट आता है प्रॉपर सबसेट। प्रॉपर सबसेट क्या होता है हमारे पास, if A is a subset of B and A is not equal to B, then A is a proper subset. A जो है बी का सबसेट है, मतलब ए के सारे मेंबर्स बी में हैं, लेकिन ए बी के इक्वल नहीं है, दोनों का सेट बराबर नहीं है, एक में ऑर्डर बराबर नहीं है, एक में टू एलिमेंट्स हैं, एक में थ्री है, या एक में फोर है, एक में फाइव है, तो वो बराबर तो ना हुए ना, और ना सेम एलिमेंट है, तो वो उसके इक्वल नहीं होगा। अब यहाँ पे एग्जांपल देखें तो वन और टू है और यहाँ पे वन थ्री टू है, तो ये ए के सबसेट, ए, ए के मेंबर्स बी में है ना, वन और टू, वन और टू है, तो ये ए बी का सबसेट है, लेकिन ए बी के इक्वल नहीं है ना, तो इनका ऑर्डर सेम है, यहाँ पे मेंबर्स भी नहीं है और वो दोनों भी सेम नहीं है, वन टू थ्री इधर होता, वन टू थ्री इधर होता, तो हम कहते हैं कि ए बी के इक्वल है। तो ए बी के इक्वल नहीं है और ए सबसेट है बी का, तो ये क्या है, ए बी का प्रॉपर सबसेट कहलाएगा, ठीक है। यहाँ पे हमारा ये लेक्चर ख़त्म होता है, फर्स्ट लेक्चर। इंशाल्लाह इसकी सीरीज़ कंप्लीट होगी, सारे लेक्चर्स में अपलोड करूँगी, रोज़ एक एक लेक्चर करूँगी कि आप लोगों का कंप्लीट हो जाए कोर्स। और किसी चीज़ की समझ ना आई हो तो कमेंट करें, मैं अपने हर लेक्चर में हर जो सब्जेक्ट है उसमें यही बात कहती हूँ कि कमेंट ज़रूर देखा करें। मैथ्स है, मैं इंसान हूँ, मेरे से गलती हो सकती है, तो आप कमेंट में मेंशन करें मेरी मिस्टेक, मैं उसको समझाऊंगी, क्लियर करूँगी अगर तो मिस्टेक नहीं है, और अगर मिस्टेक है तो मैं आपका जो है कमेंट पिन कर दूँगी कि और बच्चों को भी फ़ायदा हो, ठीक है। ये बाद में हर लेक्चर में हर उसमें रिपीट इसलिए ही करती हूँ कि कोई बच्चे होते हैं जो थर्ड लेक्चर में आते हैं, फोर्थ में आते हैं, कोई किस में आते हैं, तो इस वजह से हर बंदे को पता हो कि मेरी जो है कमेंट बॉक्स ज़रूर देखना होता है कि उसमें जो है आप लोगों के साथ मैं टच रहती हूँ। मैं ऐसी टीचर बिल्कुल नहीं हूँ कि आप लोग को मैं वीडियो लगा दी और बस अब आप अब देखें, खुद समझें, खुद मिस्टेक निकालें, खुद गलती है तो नहीं। मैं आप लोगों के साथ इन टच रहती हूँ, हर चीज़ का जवाब देती हूँ। थोड़ा लेट हो जाता है क्योंकि घर के काम होते हैं, सौ चीज़ें होती हैं, लेकिन रिप्लाई ज़रूर करती हूँ। तो आप लोग मेरे जितने कमेंट्स देखेंगे, मैं अगर तो जो कहते हैं बहुत अच्छा लेक्चर था, बहुत अच्छी टीचर है, उसका अगर मैं इग्नोर भी कर दूँ, लेकिन क्वेश्चन मैं उनको ज़रूर थंब अप करती हूँ या तो उनके साथ वो करती हूँ, लाइक कर देती हूँ उनका मैसेज, लेकिन रिप्लाई मैं उनको लाजमी करती हूँ जिन्होंने मुझसे क्वेश्चन पूछा होता है। ठीक है, तो आप लोग ज़रूर देखा करें और आपका ही फ़ायदा इसमें। और इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।